सर्वमांगल मांगल्ये शिवे सर्वार्थ साधिके शरण्ये त्र्यंबके गौरी नारायणी नमोस्तुते। जय माता दी। बहुत स्वागत है आपका। भी आप देख रहे हैं राशिफल पंचांग सिंह दैनिक राशिफल 13 और 14 नवंबर 2022। सिंह राशि वालों के लिए ये दो दिन खुशियों से भरे दिन होंगे। सिंह राशि वालों, विस्तार से राशिफल जानने से पहले जानते हैं दो दिनों के दैनिक पंचांग के बारे में। 13 दिसंबर मंगलवार का दिन है। पौष माह कृष्ण पक्ष की पंचमी तिथि रहेगी। अश्लेषा नक्षत्र है। वैद्युति नामक योग बन रहा है। अभिजीत मुहूर्त का समय है दोपहर ग्यारह बजकर पचपन मिनट से लेकर दोपहर साढ़े बारह बजे तक। वहीं राहु काल दोपहर दो बजकर पचास मिनट से लेकर शाम चार बजकर आठ मिनट तक रहेगा। चौदह दिसंबर वहीं बुधवार का दिन है। पौष माह कृष्ण पक्ष की षष्ठी तिथि रहेगी। मघा नक्षत्र रहेगा। विष्कम्भ नामक योग बन रहा है। वहीं राहु काल का समय होगा दोपहर सवा बारह बजे से लेकर डेढ़ बजे तक। राहु काल के समय कोई भी नया व शुभ कार्य ना करे, कार्य में विघ्न आ सकती है। तो चलिए बात करते हैं राशिफल की। सिंह राशि वालों, ये दो दिन आपके लिए बहुत ही उत्तम रहने वाला है। खास करके धन संबंधित मामलों में ये बहुत ही अच्छा रहने वाला है। साथ ही उधार दिया गया धन आपको वापस मिल सकता है। नौकरी में जो लोग कार्यरत हैं, नौकरी करते हैं, आज तरक्की मिलती दिख रही है, जिसके कारण मन आपका प्रसन्न रहेगा। वहीं कहीं निवेश अगर आप करना चाहते हैं तो जांच पड़ताल कर ले, सोच विचार करने के उपरांत ही आप निर्णय ले, नहीं तो समस्या भी आपको हो सकती है। वहीं आपके जीवन में ये दो दिन गृहस्थ जीवन के लिए बहुत ही अच्छा रहने वाला है। घर में सुख शांति का वातावरण रहेगा। जीवन साथी का पूरा सहयोग आपको मिलेगा। हालांकि वाणी में मधुरता बनाकर आपको चलना होगा। जितनी मेहनत आप करेंगे उतना लाभ न मिलने से थोड़ा सा मन आपका विचलित हो सकता है, परेशान हो सकता है। तो यहाँ पर वाणी में अपनी मधुरता बनाए रखेंगे, नहीं तो आपसी रिश्तों में दरार पैदा हो सकती है। नौकरी करने वाले समय आपके लिए बहुत अच्छा है। नौकरी के साथ साथ आप पार्ट टाइम भी कोई काम करने के बारे में सोच रहे हैं, अगर योजना बना रहे हैं तो ये इच्छा आपकी पूरी हो सकती है। इन दो दिनों में कुछ कीमती वस्तुओं को थोड़ा आप संभाल कर रखेंगे, जैसे आपके पैसे हों या फिर मोबाइल हो या फिर आपके डॉक्यूमेंट्स हो, तो थोड़ा सा इसे संभाल कर रखें। और नौकरी करने वालों के लिए समय बहुत ही अच्छा रहेगा। हालांकि दबाव काम का ज़्यादा रह सकता है, भागदौड़ भी करना पड़ सकता है। सिंह राशि वालों, वहीं आर्थिक स्थिति आपकी मजबूत रहेगी, आय में वृद्धि होगी। हालांकि खर्च भी आपके बढ़ेंगे, तो बजट पर पूरा ध्यान आपको देना होगा। वहीं आपसी संबंध को मधुर बनाए रखने के लिए अपने आपस के संबंधों में मधुरता बनाकर चलना होगा। वाद विवाद की स्थिति से जितना आप दूर रहें उतना ही आपको आपके लिए अच्छा रहेगा। कोई भी सरकारी कार्य काम करने में आप नियमों का पालन ज़रूर करें, नहीं तो नुकसान उठाना पड़ सकता है। सिंह राशि वालों, आप अपने परिवारजनों के साथ समय व्यतीत कर सकते हैं, मनोरंजन के कार्य मित्रों के साथ समय व्यतीत कर सकते हैं। साथ ही उधार दिया गया धन आपको वापस मिल सकता है। नौकरी करने वालों के लिए तरक्की मिलती दिख रही है, हालांकि व्यस्तता वाला दिन रहेगा, लेकिन तरक्की मिलने के कारण मन प्रसन्न भी रह सकता है। निवेश करना चाहते हैं तो जांच पड़ताल करने के उपरांत ही आप निर्णय लेंगे तो आपके लिए अच्छा रहेगा। सिंह राशि वालों, वहीं स्वास्थ्य के प्रति थोड़ा सा आपको सावधान रहना होगा। स्वास्थ्य थोड़ा सा नाजुक भी रह सकता है, तो थोड़ा सा इस मौसम में किसी भी प्रकार की लापरवाही करने से बचें। बिजनेस करने वालों के लिए समय बहुत ही अच्छा है, नए ऑर्डर आपको मिल सकते हैं। सिंह राशि वालों, रिलेशनशिप की बात करें तो कोई गलत फहमी आप को अप, आप अपने ऊपर हावी ना होने दें, इससे संबंध जो है वो ख़राब भी हो सकता है, तो बात करके आप इसे सुलझाने की कोशिश करें। सिंह राशि वालों, भाग्यांक आपके लिए दो है और भाग्यशाली रंग आपके लिए लाल है। आज के लिए बस इतना ही। आशा करते हैं आप कमेंट करेंगे, वीडियो को लाइक शेयर, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। आपसे विदा लेते हैं, अगले राशिफल में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए आज्ञा दें। आपका दिन शुभ हो। जय श्री राम, जय हनुमान।